क्या झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन भी बीजेपी में शामिल होंगे? ये सवाल इसलिए क्योंकि पूर्व सीएम चंपई सोरेन की बगावत के बाद उनके बीजेपी में जाने की चर्चाएं लगातार चल रही है। लेकिन ऐसे में बीजेपी नेता ने चंपई सोरेन के साथ ही सीएम हेमंत सोरेन को भी बीजेपी में आने का ऑफर दे दिया है, जिससे सियासी बवाल तेज हो गया है। तो क्या है पूरी कहानी और कौन है वो नेता जिसने चंपई सोरेन और हेमंत सोरेन को दिया है ऑफर, सब कुछ आपको हमारी स्पेशल स्टोरी में बताते हैं। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह और आप देख रहे हैं capital TV की स्पेशल स्टोरी।
क्या बीजेपी में शामिल होंगे हेमंत सोरेन? बीजेपी सीएम के ऑफर से सियासत गरमाई।
झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री चंपई सोरेन को लेकर तमाम तरह की अटकलें लगाई जा रही हैं। अब एक बार फिर से चंपई सोरेन दिल्ली के दौरे पर हैं। इस दौरान वो बीजेपी के नेताओं से मुलाकात कर सकते हैं। इस बीच असम के मुख्यमंत्री और झारखंड बीजेपी प्रभारी हिमंत बिस्वा सरमा ने उनको लेकर बड़ा बयान दे दिया है। हेमंत ने कहा है कि वो चाहते हैं कि चंपई सोरेन बीजेपी में शामिल हो जाए। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को लेकर भी हेमंता ने कहा कि वो चाहते हैं कि हेमंत सोरेन भी बीजेपी ज्वाइन कर ले। प्रभारी बनाए जाने के बाद से ही हेमंत पिछले कई दिनों से लगातार एक्टिव नजर आ रहे हैं। इस बीच मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि
मैं चाहता हूं कि चंपई सोरेन बीजेपी में शामिल हों और हमें ताकत दें, लेकिन वो एक बड़े नेता हैं। मुझे नहीं लगता कि उन पर टिप्पणी करना सही है। मैं चाहता हूं कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन भी बीजेपी में शामिल हों। बीजेपी का मतलब देशभक्ति है। हम झारखंड में घुसपैठियों को रोकने के लिए हेमंत सोरेन जी से बात करने को भी तैयार हैं। हमें झारखंड को बचाना है, हमारे लिए देश पहले है। चंपई सोरेन का बयान।
एक तरफ हेमंत सोरेन के बयान के बाद कई तरह की सियासी अटकलें लग रही हैं, तो वहीं दूसरी तरफ झारखंड के पूर्व सीएम चंपई सोरेन का दिल्ली आने को लेकर बयान भी सामने आ गया है, लेकिन वो बयान किसी के गले नहीं उतर रहा। दरअसल राजनीतिक गलियारों में सभी की नजरें इस वक्त चंपई सोरेन के नए कदम पर टिकी हुई है। पूर्व सीएम चंपई दिल्ली के होटल ताज पैलेस में ठहरे हुए हैं और उनका कहना है कि भारतीय जनता पार्टी के किसी भी नेताओं से उनकी कोई मुलाकात नहीं हुई है। राज्य में कोलाहल इलाके में अपने समर्थकों से रायशुमारी के बाद चंपई फिर से दिल्ली आए हैं। उनका यह दौरा बेहद ही अहम माना जा रहा है। कहा जा रहा है कि दिल्ली दौरे के दौरान चंपई की बीजेपी के कुछ बड़े नेताओं से मुलाकात हो सकती है। दिल्ली पहुंचने के बाद जेएमएम से दूरी बना चुके पूर्व सीएम चंपई ने कहा कि उन्होंने बीजेपी में अभी किसी से भी मुलाकात नहीं की है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह या किसी अन्य नेता से बातचीत भी नहीं हुई है। उन्होंने कहा कि जो भी फैसला होगा उसके बारे में जल्द ही बताया जाएगा। चंपई दो दिन के लिए दिल्ली दौरे पर हैं। अभी हाल ही में कुछ दिन पहले झारखंड के सरायकेला खरसावां में चंपई सोरेन ने अपने नए कदम को लेकर कहा था कि
24 साल के बाद हम एक नया अध्याय शुरू करने जा रहे हैं। हमने अपने पोस्ट में अपने दिल का दर्द बयां किया था। हमने हमेशा गरीबों के लिए आवाज उठाई है। मुझे उम्मीद है कि इस नए अध्याय में आप सब लोग मेरा साथ देंगे। आने वाले दिनों में हम झारखंड के आदिवासियों, गरीबों और युवाओं के लिए काम करेंगे। पहले भी लगा चुके हैं दिल्ली का चक्कर।
झारखंड की सियासत में भूचाल लाने के बाद राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री और झारखंड मुक्ति मोर्चा के वरिष्ठ नेता चंपई सोरेन पहले भी दिल्ली पहुँचे थे। उस वक्त भी काफी ज्यादा बवाल हुआ था। उसके बाद चंपई सोरेन ने कहा था कि वो अपने सोशल मीडिया पर किए गए भावुक पोस्ट पर अब भी कायम है। वहीं दिल्ली जाने के सवाल पर चंपई सोरेन ने कहा कि वह निजी काम से दिल्ली गए थे। उन्होंने बताया कि उनकी बेटी और पोता दिल्ली में ही रहते हैं। पोते का चश्मा टूट गया था, जिसे बनवाने के लिए वो दिल्ली गए थे। मुख्यमंत्री की कुर्सी पर रहने के दौरान अपमान सहने की बात कह चुके चंपई सोरेन जेएमएम में बने रहेंगे या बीजेपी में शामिल होंगे, इस पर सस्पेंस पूरी तरह से बरकरार है। सरायकेला में उन्होंने साफ किया कि वो राजनीति से संन्यास नहीं लेंगे, लेकिन उनके पास दोनों विकल्प मौजूद हैं। कई दिनों से कयास लगाए जा रहे हैं कि चंपई कुछ बीजेपी नेताओं के संपर्क में है।
चंपई पर भावुक क्यों है भाजपा?
झारखंड मुक्ति मोर्चा से चंपई सोरेन की बगावत के बाद सियासी गलियारों में दो सवाल उठ रहे हैं। पहला सवाल, चंपई ने अपनी 30 साल पुरानी पार्टी से बगावत क्यों की? और दूसरा सवाल, चंपई को लेकर भारतीय जनता पार्टी भावुक क्यों है? पहला सवाल का जवाब तो चंपई ने खुद सोशल मीडिया पोस्ट पर दे दिया है, लेकिन दूसरे सवाल का जवाब आना अभी भी बाकी है। चंपई बीजेपी में जाएँगे या नहीं, इस सवाल से इतर एक आंकड़े काफी चौंकाने वाले हैं। यह आंकड़े पार्टियों के टूट से जुड़ा है। पिछले पांच साल में देश में पाँच दल टूटे हैं और दिलचस्प बात है कि इनमें से चार बार टूट का सीधा फायदा बीजेपी को हुआ है। यह फायदा कब और कैसे हुआ, चलिए आपको बताते हैं।
पाँच साल में कौन कौन सी पार्टियाँ टूटी?
2018-19 में सबसे पहले इंडियन नेशनल लोकदल में टूट हुई। यह टूट पारिवारिक वजहों से हुई। इनेलो से टूटकर जेजेपी नई पार्टी बनी। 2020 में ज्योतिरादित्य सिंधिया के नेतृत्व में मध्य प्रदेश में कांग्रेस में बड़ी टूट हुई। पहले इस गुट के नई पार्टी बनने की चर्चा शुरू हुई। हालाँकि आखिर में सिंधिया ने नेतृत्व में 28 विधायक बीजेपी में शामिल हो गए। 2021 में बिहार में लोजपा में टूट हुई। यह टूट भी पारिवारिक वजहों से ही हुई। इस लोजपा दो धड़ में बट गई। 2022 में महाराष्ट्र में शिवसेना के भीतर भी टूट हुई। एकनाथ शिंदे के नेतृत्व में छप्पन में 40 विधायकों ने उद्धव के खिलाफ बगावत कर दिया। 2023 में अजीत पवार ने अपने चाचा शरद पवार के खिलाफ बगावत कर दी। अजीत के नेतृत्व में 40 विधायक और एक सांसद एनसीपी पर दावा ठोक दिया।
इनेलो की टूट से बीजेपी को हुआ फायदा।
2018 के आखिर में ओम प्रकाश चौटाला की पार्टी में टूट हो गई। पार्टी तोड़ने का काम किसी और ने नहीं बल्कि उनके बेटे अजय चौटाला ने ही किया। अजय चौटाला ने हरियाणा में अपने दोनों बेटों के साथ मिलकर जननायक जनता पार्टी बना ली। इनेलो में टूट का सीधा फायदा बीजेपी को हो गया। 2019 के लोकसभा चुनाव में बीजेपी को हरियाणा की सभी 10 सीटों पर जीत मिली। 2014 में उसे सिर्फ 7 सीटों पर जीत मिली थी। दो पर इनेलो और एक पर कांग्रेस ने जीत हासिल की। इसी साल के आखिर में हरियाणा में विधानसभा चुनाव हुए। इनेलो का वोट बैंक तीन भागों में बंट गया। इनेलो का तीन प्रतिशत वोट बीजेपी को, चौदह प्रतिशत वोट जेजेपी को और सात प्रतिशत वोट कांग्रेस को मिल गया। वोट का असर सीट पर भी देखने को मिला। जेजेपी ने हरियाणा विधानसभा की दस, बीजेपी ने चालीस और कांग्रेस ने बत्तीस सीटों पर जीत दर्ज की। चुनाव बाद जेजेपी ने बीजेपी के साथ गठबंधन कर लिया। दोनों की सरकार करीब चार साल चार महीने तक चली।
शिवसेना टूटी तो महाराष्ट्र में एनडीए सरकार बनी।
2022 में एकनाथ शिंदे के नेतृत्व में शिवसेना में टूट हो गई। शिवसेना में टूट से उद्धव ठाकरे के नेतृत्व वाली महाविकास अघाड़ी की सरकार गिर गई। उद्धव सरकार गिरने के बाद बीजेपी के 105 विधायकों के समर्थन से एकनाथ शिंदे ने सरकार बनाने का दावा पेश कर दिया। शिंदे के पास उस वक्त 40 विधायकों का समर्थन प्राप्त था। राज्यपाल ने शिंदे का प्रस्ताव स्वीकार कर लिया। शिवसेना में टूट का मामला अभी भी सुप्रीम कोर्ट में है। इस घटना के एक साल बाद एनसीपी में टूट हुई। अजीत पवार के नेतृत्व में एनसीपी के 40 विधायक टूटकर शरद पवार से बागी हो गए। कहा जाता है कि एनसीपी में टूट ने महाराष्ट्र में एनडीए की सरकार को सुरक्षित कर दिया। इतना ही नहीं, राज्यसभा और विधान परिषद के चुनाव में भी एनडीए को इसका फायदा हुआ। 2022 में एकनाथ शिंदे के नेतृत्व में शिवसेना में टूट हो गई। शिवसेना में टूट से उद्धव ठाकरे के नेतृत्व वाली महाविकास अघाड़ी की सरकार गिर गई। उद्धव सरकार गिरने के बाद बीजेपी के 105 विधायकों के समर्थन से एकनाथ शिंदे ने सरकार बनाने का दावा पेश कर दिया। शिंदे के पास उस वक्त 40 विधायकों का समर्थन प्राप्त था। राज्यपाल ने शिंदे का प्रस्ताव स्वीकार कर लिया। शिवसेना में टूट का मामला अभी भी सुप्रीम कोर्ट में है। इस घटना के एक साल बाद एनसीपी में टूट हुई। अजीत पवार के नेतृत्व में एनसीपी के 40 विधायक टूटकर शरद पवार से बागी हो गए। कहा जाता है कि एनसीपी में टूट ने महाराष्ट्र में एनडीए की सरकार को सुरक्षित कर दिया। इतना ही नहीं, राज्यसभा और विधान परिषद के चुनाव में भी एनडीए को इसका फायदा हुआ।
सिंधिया की बगावत से एमपी में आई बीजेपी सरकार।
2018 में जब मध्य प्रदेश का चुनाव हुआ तो 114 सीटें जीतकर कांग्रेस सबसे बड़ी पार्टी बन गई। कांग्रेस को सरकार बनाने के लिए सिर्फ दो विधायकों की जरूरत थी, जिसका समाधान बीएसपी ने समर्थन करके कर दिया। बीएसपी को 2018 में दो सीटों पर जीत मिली थी। 15 महीने तक कांग्रेस की सरकार ठीक ढंग से चली, लेकिन पार्टी के ही कद्दावर नेता ज्योतिरादित्य सिंधिया की बगावत ने कांग्रेस से मध्य प्रदेश की सत्ता छीन ली। कांग्रेस के 28 विधायकों के साथ सिंधिया बीजेपी में चले गए। सिंधिया के इस कदम से कांग्रेस की सरकार गिर गई, जिसके बाद शिवराज सिंह के नेतृत्व में बीजेपी ने सरकार बनाने का दावा पेश कर दिया। संख्या के आधार पर बीजेपी के दावा को राज्यपाल ने स्वीकार भी कर लिया। झारखंड में इसी साल के अंत में विधानसभा के चुनाव होने चंपई सोरेन कोल्हान इलाके से आते हैं। इस इलाके में विधानसभा की 14 सीटें हैं, जिसमें से 13 पर पिछले चुनाव में इंडिया गठबंधन ने जीत दर्ज की है।
बीजेपी को इन इलाकों में एक भी सीट नहीं मिली। चंपई के सहारे बीजेपी कोल्हान में अपनी जमीन मजबूत करना चाहती है। वर्तमान में बीजेपी के पास कोल्हान में कोई बड़ा नेता मौजूद नहीं है, यानी कुल मिलाकर अगर चंपई सोरेन बीजेपी में आते हैं तो बीजेपी को तो फायदा होगा ही, साथ ही हेमंत सोरेन के लिए किसी बड़े तूफान की आहट से ये कम नहीं होगा। स्पेशल स्टोरी में फिलहाल के इतना ही। बाकी खबरों के लिए आप देखते रहिए capital TV. नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।